गुड इवनिंग हमारे क्लास ट्वेल्थ के प्यारे बच्चों, आज हम लोग चलेंगे आपके प्रोज के 30 इंपॉर्टेंट शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देखेंगे और यहां से आपकी बोर्ड परीक्षा में 8 नंबर का प्रश्न आएगा। मींस आज की क्लास से 8 नंबर पक्का होने वाले हैं। जैसा कि हमने आपको पहले ही बता चुके हुए हैं, प्रोज के सेक्शन से केवल शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आएगा। शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन 8 नंबर का होगा और लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन 7 नंबर का होगा। ये हमने आपको सिलेबस पहले ही बता चुके हुए हैं। और आज ये 30 जो है शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन केवल 30 मिनट में कराने वाले हैं, क्योंकि ये आपकी फटाफट रिवीजन सीरीज प्यारे बच्चे स्टार्ट कर रहे हैं। इस फटाफट रिवीजन सीरीज के अंतर्गत आपको सारी चीजें एकदम कम समय में बेहतरीन ढंग से कवर कराने की कोशिश करेंगे। और इसमें आपका फर्स्ट पेपर का फर्स्ट पेपर आज और कल मीन्स 25 और 26 तक फर्स्ट पेपर पूरी तरह से रिवीजन करा देंगे। उसके बाद 27 और 28 तारीख को आपका ग्रामर का रिवीजन करा देंगे। उसके बाद 29 तारीख को मॉडल पेपर देकर के शाम तक समाप्त कर देंगे। ये आपकी फटाफट रिवीजन सीरीज के अंतर्गत ये सारी चीजें होने वाली है। तो जल्दी से प्यारे बच्चों हम लोग आज की क्लास शुरू करते हैं। आज की क्लास में 30 क्वेश्चन इन 30 मिनट चलेगा, मीन्स 30 प्रश्न 30 मिनट में समाप्त होंगे प्यारे बच्चे। ये इस तरह से आपकी सीरीज चलेगी प्यारे बच्चे। तो जल्दी से सीरीज को शुरू करते हैं। इसमें पहले क्वेश्चन पे चलते हैं और पहले क्वेश्चन पे चलने से पहले जो भी बच्चे चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे और क्लास ट्वेल्थ के हर एक बच्चे तक वीडियो को शेयर कर देंगे प्यारे बच्चे। इस फटाफट रिवीजन सीरीज में हर एक बच्चे को आपको जोड़ लेना है। और आपने अगर रिवीजन सीरीज नहीं देखी हुए हैं, जो आपकी रिवीजन सीरीज में 8-9 क्लासें दी गई हैं, अगर रिवीजन सीरीज आपने कवर नहीं किया हुआ है तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के चेक कर लीजिएगा। उसमें रिवीजन सीरीज करके जो है प्लेलिस्ट बनी होगी, उसमें सारी क्लासेस शेड्यूल वाइज लगी हुई होंगी। जहां से भी आपका छूटा है आप वहां से देख करके पूरा कर सकते हैं। तो प्यारे इस 30 क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन आपके सामने है, what was the bulletin board. Bulletin board क्या था, हाउ वाज इट इंपॉर्टेंट, या महत्वपूर्ण कैसा था, कैसे था। तो प्यारे बुलेटिन बोर्ड क्या था, सूचना का केंद्र था ना, टाउन हॉल के बगल में यह स्थित था और सूचना का केंद्र था। हाउ वाज इट इंपॉर्टेंट या कैसे महत्वपूर्ण था, तो सारी इंफॉर्मेशन, सारी सूचनाएं उसी बुलेटिन बोर्ड पर छपती थी ना। स्कूल की जो भी इंफॉर्मेशन होती थी सारी इंफॉर्मेशन उसी बुलेटिन बोर्ड पर छपती थी ना, तो इसलिए महत्वपूर्ण हो गया। तो प्यारे इंग्लिश में इसे कैसे कहेंगे, आप तो कह दिए कि सर जी आपने हिंदी में तो बता दिया, इंग्लिश में कैसे बोलेंगे प्यारे, सीधे आप लिखोगे the bulletin board was the centre of information near the town hall. आगे है all the news had come from the bulletin board for the last 2 years as the last battles, the draft, the orders of commanding officer ETC, so it was important. ये प्यारे आपका पहला प्रश्न हो गया। पहला प्रश्न एकदम हिंदी इंग्लिश हमने दोनों में विस्तार से बता दिए, उम्मीद करते हैं समझ में आ गया होगा। दूसरे प्रश्न में चलते हैं प्यारे, दूसरा प्रश्न यहां पर देखिए, what did M Hamel say, M Hamel ने क्या कहा, when Franz reached to the school, जब फ्रेंच स्कूल पहुंचा तो एम हैमल ने क्या कहा। तो प्यारे आपको याद होगा एम हैमल ने क्या कहा हुआ था, एकदम दया दयालुता पूर्वक उन्होंने कहा था कि जाकर के जो है अपनी सीट पर बैठ जाओ, हम आज तुम्हारे बिना ही क्लास को क्या करने वाले थे, शुरू करने वाले थे। यही बात एम हैमल ने कही हुई थी ना। और कोई जो है बात नहीं कही हुए थे ना, कोनो प्रेम उरेम वाली बात तो नहीं किए थे ना, यही बात किए हुए थे ना। तो सीधे प्यारे हम सीधे क्या लिखेंगे, when Franz reached to the school M Hamel saw him, M Hamel ने उसे देखा, and said very kindly to go to his place quickly and they had been beginning without him. वे इसके बिना ही क्या करने वाले थे, शुरू करने वाले थे। आगे बढ़ते हैं प्यारे तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। थर्टी मिनट से एक मिनट भी ज्यादा नहीं जाएगा प्यारे, ये आपको गारंटी देते हैं। और ये महत्वपूर्ण श्रृंखला प्यारे कोई बच्चा मत छोड़िएगा, हर एक बच्चे तक वीडियो को पहुंचा देना प्यारे, जो भी इस बच्चे बोर्ड परीक्षा दे रहे हैं। आगे देखिए तीसरा क्वेश्चन आपके सामने है। तीसरा क्वेश्चन है, whom did M Hamel blame for the ignorance in studies, why. किसको जो है, जो फ्रेंच की पढ़ाई नहीं हो पाई थी उसके लिए किसे ब्लेम करते हैं एंड क्यों, और जो है किसे ब्लेम करते हैं, क्यों ब्लेम करते हैं। तो प्यारे किसे ब्लेम करते हैं, पहले तो फ्रेंड्स के माता पिता को ब्लेम करते हैं कि भैया उन्होंने फार्म पे भेज देते थे, मिल पे भेज देते थे उसको काम करने के लिए, इसलिए उसकी पढ़ाई नहीं हो पाई। दूसरी बात जो है खुद को ब्लेम करते हैं, वो जब मछलियां पकड़ने जाते थे तो उसके बाद जो है छुट्टी कर देते थे, तो इसलिए स्वयं को भी क्या करते हैं, ब्लेम करते हैं। ये आपका वाई का भी उत्तर हो गया, ये प्यारे वाई का भी उत्तर हो गया। तो इसे किस तरह से जो है अपने बोर्ड परीक्षा में लिखोगे, firstly for the ignorance in studies M Hamel blamed their parents who preferred them to work on a farm or at the mills and then he blamed himself too for giving them holidays. उन्हें छुट्टियां देने की वजह से वो अपने आप को भी क्या करते हैं, ब्लेम करते हैं। ये प्यारे आपका, ये आपका तीसरा क्वेश्चन बेहतरीन ढंग से कवर हो गया। चौथा क्वेश्चन देखिए प्यारे, चौथा क्वेश्चन आपके सामने है, what did M Hamel say, M Hamel ने क्या कहा about the language and its importance, means भाषा के बारे में और उसके महत्व के बारे में। तो प्यारे यहां पर, यहां पर एम हैमल ने क्या कहा हुआ था, यह यही कहा हुआ था ना कि दो चीजें यहां पर उन्होंने कहा हुआ था। अगर फ्रेंच यहां लैंग्वेज, एक क्वेश्चन ये और बन सकता था, एक क्वेश्चन यहां पर और बन सकता था, what did M Hamel say about the French language, उन्होंने फ्रेंच लैंग्वेज के बारे में क्या कहा हुआ था, एक प्रश्न ये बन सकता था। और एक प्रश्न यहां पर यह बना हुआ है कि what did M Hamel say about the language and its importance, means भाषा और इसके महत्व पर क्या कहे हुए थे। भाषा और इसके महत्व पे ये प्यारे कहे हुए थे कि अगर आपके पास भाषा का नॉलेज है, भाषा का ज्ञान है, तो अगर आप किसी के अधीन भी आ गए हैं तो भी आपको स्वतंत्र होने के, आपको, आपके पास स्वतंत्र होने की क्षमता रखती है। तो अब आपके पास चाबी होती है स्वतंत्र होने की। तो यही बात है, वही बात यहां पर अब जर्मनी के अधीन आ गया था उनका क्षेत्र, जहां पर वे पढ़ा रहे थे जर्मनी के अधीन आ गया था। तो अगर आपको फ्रेंच भाषा का ज्ञान है तो आपके पास माना जाता है कि आपके पास जो है जिस जेल में आप कैद हो उसकी चाबी आपके पास है। तो ये भाषा का महत्व होता है, ये प्यारे भाषा का महत्व हो गया। लेकिन इसके साथ साथ एक क्वेश्चन यहां पर और बन सकता है, what did M Hamel say about the French language, उन्होंने फ्रेंच भाषा के बारे में क्या कहा था। और फ्रेंच भाषा के बारे में अगर प्यारे अच्छी बात आ जाए तो वहां पर लिखोगे उन्होंने फ्रेंच भाषा के बारे में कहा था ये सबसे दुनिया की सबसे अच्छी भाषा है, और जो सबसे क्लियरेस्ट और सबसे लॉजिकल भाषा है। तो क्या हो जाएगा? He called French the most beautiful language in the world, he said that it was the clearest and the most logical language. यह सबसे स्पष्ट और जो है तार्किक भाषा है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं प्यारे बच्चे। अगला प्रश्न आपके सामने है। अगला प्रश्न है पांचवा प्रश्न देखिए, how did French feelings, French की कैसी भावनाएं थी about M Hamel and school change. M Hamel के बारे में और स्कूल के बारे में, एम हैमल और स्कूल के बारे में फ्रेंच की भावनाएं क्या हो गई थी प्यारे बच्चे? फ्रेंच की भावनाएं क्या हो गई थी? उन्होंने अंतिम में फ्रेंच की भावनाएं चेंज हो गई थी ना। एम हैमल का, एम हैमल का माना के व्यवहार जो है सनकी व्यवहार था, वो क्रैंकी थे। उसके बाद जो है उनका व्यवहार जो है रूलर टाइप के थे, मतलब तानाशाह टाइप के थे, कुलई था। लेकिन उस दिन लास्ट दिन जो है एम हैमल के प्रति जो है सिंपैथी आ गई थी ना, सहानुभूति आ गई थी ना, ये हो गया। और अपने आप को कोसो रहा था वो फ्रेंचवा, अपने आप को कोसो रहा था कि भैया काश जो है हम टीचरवा का कहना मान गए होते और पढ़ाई लिखाई कर लिए होते। तो प्यारे कैसे लिखोगे, कैसे लिखोगे, बात ये आती है, कैसे लिखोगे? French was shocked when he heard that M Hamel was leaving the school forever. His feelings now changed together. He cursed himself for not learning his lessons. He forget all about M. Hamel's ruler and his cranky behavior. ये प्याचे हो जाएगा, ये आपके पांचवें क्वेश्चन का सीधे सटीक सा उत्तर हो जाएगा। इतना तेज कोई नहीं बताएगा प्याचे। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं छठे क्वेश्चन की तरफ। और आप अगर इंग्लिश वाला नहीं समझ पा रहे हो तो आप बना करके लिखने की कोशिश करिएगा प्याचे, बना करके लिखने की कोशिश करिएगा। इसलिए हिंदी अर्थ बताते चल रहे हैं, हिंदी अर्थ से बना करके लिखने की कोशिश करिएगा। ये सभी बच्चों के लिए है, जो बच्चे नए हैं, जो पुराने हैं, सभी बच्चों के लिए है। जो बच्चे कुछ नहीं पढ़े उनके लिए भी बेहतरीन श्रृंखला चल रही है प्याचे। फटाफट रिवीजन श्रृंखला प्याचे, बहुत बेहतरीन श्रृंखला है। अब यहां पर देखना छठा question, what did French think about the pigeons and why. Means जो है फ्रेंच कबूतरों के बारे में क्या सोचता है और काहे को। तो भैया जो कबूतरवा छता पर कुई कुई कर रहे थे उसके बारे में वो सोचता है क्या यहू को जो है जर्मन, जर्मन लोग जर्मन भाषा सिखाने के लिए फोर्स करेंगे, क्या इंपोज करेंगे, ऐसा होगा, वही चीज सोचता है ना। क्यों? क्योंकि जो है जर्मनी के अधीन वो क्षेत्र आ गया था। ये हो जाएगा। सीधे कैसे लिखोगे प्याचे? French thought about the pigeons, will they make them sing in German, because on the roof the pigeons cooed very low in and German language was forcefully imposed. और जर्मन लैंग्वेज, जर्मन भाषा क्या कर दी गई थी, मीन्स जबरन इंपोज कर दी गई थी, जबरन दे दी गई थी। तो वही कहता है कि क्या जो है इन जो है इन पीजन्स को, पीजन्स को भी, कबूतरों को भी वो जर्मन भाषा सिखाएंगे। ये प्याचे हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ती है। अगला क्वेश्चन प्याचे पहले चैप्टर से आपका कंप्लीट हुआ। पहला चैप्टर आपका क्या था? The last lesson. The last lesson से हमने छह प्रश्न लिए हुए थे, एकदम धाकड़ प्रश्न लिए हुए थे प्याचे। अब धाकड़ श्रृंखला चल रही है। आगे बढ़ते हैं सातवें क्वेश्चन की तरफ। दूसरे चैप्टर, दूसरा चैप्टर आपका क्या है? लास्ट स्प्रिंग। लास्ट स्प्रिंग से जो है जल्दी से छह क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, Why did Anees Jung ask Saheb about the school? Uh, why did Anees Jung ask Saheb about the school? Anees Jung ने क्यों स्कूल के बारे में पूछा? What was its impact on Sahab? और साहब के ऊपर इसका प्रभाव क्या पड़ा? तो प्यारे उन्होंने जो है कोई इंटेंशन नहीं पूछा हुआ था, ऐसे जानना चाहती थी और सिंपली जानना चाहती थी, इसलिए उन्होंने पूछ लिया हुआ था। बाकी उनका कोई इंटेंशन नहीं था प्यारे, उनका कोई इंटेंशन नहीं था, ठीक है। तो ये हो जाएगा प्यारे, ये आपका सीधे हो जाएगा। और इसका इंपैक्ट क्या पड़ा हुआ था साहब के ऊपर, उसका इंपैक्ट क्या पड़ा हुआ था प्यारे? साहब स्कूल जाने के लिए क्या हो गया था? साहब स्कूल जाने के लिए परेशान हो गया था, बार बार उनसे पूछ रहा था, स्कूल के बारे में पूछ रहा था, स्कूल के बारे में पूछ रहा था कि उनका स्कूल बन गया कि नहीं बना। ये सारी चीजें हुई थी प्यारे, ये सारी चीजें हुई थी। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे, उम्मीद करते हैं प्यारे आप समझ गए होंगे, इस क्वेश्चन का उत्तर आप समझ गए होंगे। तो आगे चलते हैं प्यारे, अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की तरफ आगे बढ़ते हैं। आठवां प्रश्न, क्योंकि तेजी से चलना है आपको, जल्दी से पूरा कंप्लीट करना तेजी से। हाउ मेनी रैग पिकर्स, कितने rag pickers use to live in Seemapuri Delhi? Seemapuri Delhi में कितने रैग पिकर्स रहते थे? How did they settle there, वे कहां कैसे वहां पर आ गए? तो प्यारे कितने रैग पिकर्स थे? दस हजार रैग पिकर्स सीमापुरी क्षेत्र में दस हजार, दस हजार रैग पिकर्स थे। How did they settle there, वहां पर कैसे आ गए थे? क्योंकि बांग्लादेश में दिक्कतें आई थी, वहां तूफान स्टॉर्म आ गया था, जिसकी वजह से यहाँ दिल्ली के जो है, दिल्ली के सीमापुरी क्षेत्र में क्या हो गए थे? सेटल हो गए थे प्यारे। तो कैसे लिखोगे? There lived ten thousand rag pickers in Seemapuri Delhi. The rag pickers were belong to Dhaka in Bangladesh. Their homes and fields were ruined by the storms and they arrived here in Seemapuri. इसलिए वे यहाँ पर सीमापुरी में आ गए, क्योंकि उनका जो है उनके क्षेत्र में पूरा जो है फसल वसल सबको नष्ट हो गया था। किसकी वजह से? स्टॉर्म की वजह से, मीन्स तूफान की वजह से। इसलिए वे यहाँ पर आकर के क्या हो गए थे? रुक गए हुए थे। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं प्यारे। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, who was Mukesh? मुकेश कौन था? वेयर डिड ही बिलोंग, वह कहां से बिलोंग करता था? And what was his ambition, उसका जो है एम्बिशन क्या था प्यारे? तो जल्दी से, मुकेश कौन था? मुकेश जो है, मु-, मुकेश एक यंग बॉय था ना, एक नौजवान लड़का था ना। और वेयर डिड ही बिलोंग, कहां से बिलोंग करता था? वह फिरोजाबाद के बैंगल मेकिंग परिवार से बिलोंग करता था ना, ये हो जाएगा। व्हाट वाज हिज एम्बिशन, उसका एम्बिशन क्या था? मोटर मैकेनिक बनना ही उसका एम्बिशन था प्यारे। तो सीधे क्या लिखोगे? Mukesh was a young, a young boy belonging to the bangle making family from Firozabad. His ambition was different from his family as he wanted to become a motor mechanic. वह बनना क्या चाहता था? मोटर मैकेनिक बनना चाहता था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते प्यारे, धनाधन अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे और आप लोग एकदम कहोगे नहीं कि सर जी बहुत तेज चल रहे हैं प्यारे, अब बहुत तेज ही चलेंगे, ठीक है। अब आपके पास समय नहीं है, आप जाकर के रिवीजन भी करोगे तो आपके पास समय नहीं है, तो इसलिए तेज ही चलेंगे प्यारे, आप तैयार हो। अगला क्वेश्चन है, दसवां क्वेश्चन आपके सामने है। दसवां क्वेश्चन है, why did Mukesh volunteer to take the narrator home? Means जो है मुकेश उत्सुक क्यों था, वो जो नरेटर थी, नरेटर मीन्स एनिस जंग को, एनिस जंग को अपने घर पर ले जाने के लिए मुकेश उत्सुक क्यों था? Who were who were there in the home, और उसके घर पर कौन कौन था? तो प्यार से काहे को उत्सुक था? क्योंकि इसका घर रिबिल्ट हो रहा था, पुनः बन रहा था। अरे मुकेशवा का घरवा जो है पुनः बन रहा था ना, तो जो है उसका रिबिल्ट हो रहा था, इसलिए जो है उसके अंदर उत्सुकता थी जो है कि जो है हम जो है नरेटर को हम अपना घरवा दिखा दें। और उसके घरवा पे कौन कौन था? उसकी जो है घरवा पर उसकी जो है उसका भाई था, उसका भाई के साथ साथ उसके भाई की जो है वाइफ थी, जो है दादी थी, ग्रैंड मदर थी, इसके साथ साथ उसके फादर थे। इतने लोग वहां पर थे प्यारे। ये हो जाएगा आपका जो है वहां पर कौन कौन था, ये हो जाएगा। सीधे उत्तर कैसे लिखोगे? Mukesh volunteered to take the narrator to his home because his house was being rebuilt, उसका घर बना था, and he wanted to show it to her, और यह उसे दिखाना चाहता था। In the home there were many members, बहुत सारे सदस्य थे, as Mukesh elder brothers, Mukesh का बड़ा भाई, his wife और बड़े भाई की पत्नी, मुकेश फादर मुकेश का पिता, एंड ग्रैंड मदर और क्या थी, दादी थी प्यारे। ये हो गया, ये हो गया प्यारे। क्वेश्चन नंबर दस का उत्तर हो गया। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं प्यारे। अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर इलेवन है, ग्यारह की तरफ बढ़ते हैं प्यारे। ग्यारह क्वेश्चन है, it is his कर्म, या उनका जो है कर्म होता है, यही उनका भाग्य ही है, his destiny, यही उनका जो है भविष्य ही है, भाग्य ही है। Who said this, उस इसे किसने कहा, एंड why, और क्यों कहा? तो प्यारे बच्चे आपको याद होगा कि मुक, जो है मुकेश की दादी थी, मुकेश की दादी ने ये बात कहा हुआ था कि ये जो है इन लोग का कर्म ही है। और क्यों कहा हुआ था? काहे को जो है इनके दादा मतलब दादी के जो पति थे, अरे मतलब मुकेश का दादा और ददियुआ तो पतिवा ही होगा ना, और तो कोनो कुछ नहीं होगा ना। तो भैया उस दादी का जो पतिवा था वो अकिया से अंधा हो गया था, इसी की वजह से जो है तो इसलिए ऐसा जो है दादी ने कहा हुआ था। तो प्यारे सीधे क्या हो जाएगा, Mukesh grandmother said this, Mukesh की दादी माँ ने इस चीज को कहा हुआ था, it is it is it is his karma, his destiny, यही उनका जो है कर्म है, यही उनका भाग्य है। Because क्योंकि she has watched her own husband go blind with the dust from polishing the glass of bangles, born, ये तो हो गया। उसके बाद born in the caste of bangles makers, they have seen nothing but bangles, ये प्यारे उत्तर हो जाएगा। एक क्वेश्चन नंबर आपका, एक क्वेश्चन नंबर प्यारे ग्यारह का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया, ये सटीक सा उत्तर हो गया। हिंदी इंग्लिश प्यारे दोनों बताते चल रहे हैं ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, इसलिए प्यारे हिंदी इंग्लिश दोनों बताते हुए चल रहे हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका लास्ट इन स्प्रिंग का अंतिम क्वेश्चन है, क्या है? What does the bangles symbolize, bangles किसकी सिंबलाइज है? अरे चूड़िया जो है किसकी प्रतीक है? तो बताओ किसकी प्रतीक है? सुहाग की प्रतीक है ना। अरे भैया लड़की का जब ब्याह हो जाता है, ब्याह होने के बाद उसको चूड़ी पहना जा, दिया, दिया जाता है ना, तो वही चूड़िया पहनाना ही उका है, सुहाग होता है, उसका सुहाग हो जाता है, पतिवा तो सुहाग माना जाता है ना, तो भैया पतिवा आ जाता है, इसलिए जो है क्या होता है, ये चूड़िया किसका प्रतीक होता है? ये चूड़िया जो है सुहाग का प्रतीक होता है। ये हो गया। अगला question, what is the role, means क्या भूमिका होती है आप बैंगल मेकर्स ऑफ ऑफ फिरोजाबाद, फिरोजाबाद में बैंगल मेकर्स की क्या भूमिका है? तो प्यारे आपको याद होगा हमने एक एक चीज बताए हुए थे, बैंगल मेकर्स की भूमिका क्या है? वो पूरा जो है दुनिया का सबसे ज्यादा बैंगल्स कहाँ बनते हैं? फिरोजाबाद में बनते हैं। सारी चूड़ियां देश में कहीं भी देश विदेश में जाती हैं, फिरोजाबाद से होके जाती हैं। ए फिरोजाबाद की अहमियत है प्यारे, ए लिखोगे। सीधे क्या लिखोगे? सीधे लिखोगे, पहले क्वेश्चन का उत्तर लिखोगे, the bangle symbolize an Indian women suhag auspicious in marriage. Means जो है यह भारतीय स्त्रियों के सुहाग है, सुहाग का प्रतीक है, और ऑस्पिशियस इन मैरिज मीन्स होता है शादी में इसे पवित्र माना जाता है। अब जो है आगे देखो इसकी भूमिका फिरोजाबाद में क्या है उसे देखते हैं। The bangles makers of Firozabad have spent generations to making colourful bangles for all women in the country, but they are still in poverty. Means वे पूरे देश में सभी स्त्रियों के लिए क्या बनाते हैं? बैंगल्स बनाते हैं, और जो है फिरोजाबाद से ही पूरे देश में सभी जो है सभी जगह क्या जाते हैं? बैंगल्स जाते हैं। ये प्यारे क्वेश्चन नंबर 12 का उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ बढ़ते हैं। ये प्यारे क्वेश्चन नंबर 13 आपका तीसरे चैप्टर पे पहुंच गए। तीसरा चैप्टर आपका डीप वाटर है, डीप वाटर पे पहुंच गए। धनाधन वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, सभी बच्चों में शेयर कर देना प्यारे, ये आपकी जिम्मेदारी है। क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ बढ़ते हैं। ये आपका 13 डीप वाटर है। डीप वाटर का पहला question, where was the pool? पुल कहां पर था? What opportunity did it offer? यह कौन सा अवसर प्रदान करता था प्यारे? तो पुल कहां पर था? यह कीमा के वाईएमसीए जो है तालाब में था ना, यही था पुल ना, ये हो गया। और what opportunity did offer, यह कौन सी अपॉर्चुनिटी देता था, कौन सा अवसर प्रदान करता था? अरे जो है उस तालाबवा में तैरने का अवसर प्रदान करता था ना, स्विमिंग का जो है प्रदान करता था ना। तो सीधे क्या लिखोगे? The pool was at the YMCA in Yakima, Yakima के वाईएमसीए में पुल था। और अवसर कौन प्रदान करता था? It offered the opportunity of swimming, यह जो है स्विमिंग का जो है अपॉर्चुनिटी अवसर प्रदान करता था। ए पे अच्छे क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 13 को उत्तर शानदार उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ बढ़ते हैं। 14 आपके सामने है पे अच्छे। What terror, what terror did Douglas have in his heart and how? कौन सा डर जो है डगलस के अंदर भर गया हुआ था और कैसे भर गया था? तो भैया एक बार पनिया में जब गए हुए थे, कैलिफोर्निया में जब छुटवार थे डगलस, जब छुटवार थे तो छुटवार जब थे तो जो है गए हुए थे ना अपने बाऊ के साथ जो है कैलिफोर्निया बीच पे गए हुए थे ना, और जो है बाऊ के अंगुरिया तो तीन चार साल के थे, बाऊ की अंगुरिया तो पकड़े हुए थे, लेकिन जो है समुद्र की लहर आई और समुद्र की लहर, लहर ने इस जो है, जो डगलस को अपने नीचे क्या कर लिया, जो है उस पानी के नीचे चले गए थे और पानी के नीचे चले गए तो वो डर उनके अंदर हमेशा बन गया। तो फिर अच्छे यही डर, यही डर था। तो सीधे क्या उत्तर लिखोगे? यही सीधे उत्तर क्या लिखोगे? The water waves which knocked down young Douglas and swept over him at the beach in California filled him with fear. यही उन्हें क्या कर दिया हुआ था, डर से भर, डर से भर, भर दिया हुआ था। He was buried under water, his breath was gone, he was frightened. ठीक है, this terror was always in the heart of Douglas. यही टेरर हमेशा जो है डगलस के अंदर था, डगलस के जो है हृदय में था। ये तो एक टेरर हो गया था। अरे बदवा में जब 11-12 साल के हो गए थे, तलबवा वाला लिखना चाहो तो लिख सकते हो।
जब ये जो है एक बड़ा सा लड़का उन्हें धकेल दिया था, उस चीज को भी लिखना चाहोगे तो प्यारे लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं प्यारे, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what did the big big bruiser of a boy do at the pool. Means pool के पास जो है बड़ा सा लड़का क्या किया हुआ था एंड वाई, और क्यों किया हुआ था। तो प्यारे बच्चों उसने जो है इन्हें क्या कर दिया था, धकेल दिया था ना, पानी में इन्हें धकेल दिया हुआ था ना, ये किया हुआ था, क्यों किया हुआ था, केवल वो जोकिंग कर रहा था, मजाक कर रहा था। तो प्यारे बच्चों कैसे लिखोगे, the big bruiser of a boy who had picked up Douglas and tossed him into the deep end, means गहरे छोर की तरफ उन्हें ढकेल दिया हुआ था। और उसके बाद जो है उसने क्या कहा हुआ था लास्ट में, later on when Douglas was rescued the boy, means जब डगलस बचा लिए गए, सेड उसने, उस लड़के ने कहा I was only fooling, मैं केवल क्या कर रहा था, मजाक कर रहा था। तो उस लड़के ने क्या कहा कि मैं केवल क्या कर रहा था, मजाक कर रहा था। ये प्यारे क्वेश्चन नंबर 15 का सीधे सटीक सा उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ बढ़ते हैं, आपके सामने क्वेश्चन नंबर 16 है प्यारे, how deep was the pool, pool कितना गहरा था, and what there, what there, what was there inside the water, और पनिया के अंदर वह क्या था प्यारे, आपको याद होगा हमने बताया था सैलो इंड पे पुल 2 या 3 जो है फीट का था, मीन्स जो खोखला साइड था 2-3 फीट का था, और जो गहराई वाला भाग था 9 फीट का वहां पर पुल था, ये हो गया। और इसके बाद पूछा है what was there inside the water, पनिया के अंदर वह क्या था, येलो वाटर था ना, येलोइश वाटर था वहां पानी के अंदर ना, तो सीधे वही लिखेंगे प्यारे, कैसे लिखेंगे इंग्लिश में, कैसे लिखेंगे, the pool was 2 और 3 feet deep at the shallow end and while it was 9 feet deep at the other, ये हो गया। आगे जो है पुल के पानी के अंदर क्या था, the awful yellow water was there inside on the water, पानी के अंदर भयानक पीला पानी था, ये प्यारे हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं प्यारे, अगला क्वेश्चन आपके सामने है, what did Douglas do inside, inside the water to save his life. Douglas ने अपने जीवन को बचाने के लिए पानी के अंदर क्या किए हुए थे, तो प्यारे बच्चे पानी के अंदर वह संघर्ष कर रहे थे ना, संघर्ष कैसे कर रहे थे, उन्होंने प्लान किया हुआ था जब हम एकदम तली पे पहुंचेंगे तो एकदम छलांग लगाएंगे, ऊपर पहुंचेंगे, उसके बाद जो है हम आगे बढ़ जाएंगे छपक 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 करते हुए, ऐसा प्लान किए हुए थे ना। तो यही बात है प्यारे, इस तरह से वह प्रयास कर रहे थे, हमने बताए हुए थे। उत्तर देखना अंग्रेजी में, उत्तर देखना प्यारे, अंग्रेजी में उत्तर क्या हो जाएगा, inside the water Douglas made the strategy to hit the bottom, make a big jump, come to the surface, lie flat on it and paddle to the edge of the pool. But every time his strategy failed. He did this all continuously to save his life. वह इसे लगातार करते रहते हैं अपने जीवन को क्या करने के लिए, बचाने के लिए। ये प्यारे हो गया क्वेश्चन नंबर 17 हो गया। क्वेश्चन नंबर 18 की तरफ बढ़ते हैं, देखते हैं 18 क्वेश्चन नंबर प्यारे क्या है। 18 आपके सामने दनादन दिख रहा होगा, दनादन वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। प्यारे आपका 18 नंबर है, वाज डगलस सेटिस्फाई, क्या डगलस संतुष्ट हो गए थे आफ्टर ट्रेनिंग, ट्रेनिंग के बाद? If no Y, और यदि नहीं तो क्यों? भैया ट्रेनिंग के बदवा क्या डगलस संतुष्ट हो गए थे? नहीं संतुष्ट हुए थे। कहां संतुष्ट हो गए थे? उपनिया के जब अंदरवा घुसते थे ना उनको पुराना डर याद आ जाता था, इसलिए बहुत ही बार प्रैक्टिस किए, हर एक झील हर जगह गए जहां पर उन्हें डर लगता था ना, हर जगह गए, दुनिया का सबसे जो गहराई, गहरा, गहरी झील होगी वहां पर जाकर के उन्होंने प्रैक्टिस किया हुआ था, तब उनका डर निकला हुआ था, ये उनके अंदर कॉन्फिडेंस था। प्यारे आप इसे अंग्रेजी में कैसे लिखेंगे? अंग्रेजी में लिखेंगे no Douglas was not satisfy after the training, training के बाद वह सेटिस्फाई संतुष्ट नहीं हुए, because क्योंकि he was under the fear that the terror of water would get hold on him again while swimming. आगे है so author needed more practice for perfection, इसलिए परफेक्शन के लिए आथर को अत्यधिक प्रैक्टिस की जरूरत थी। ये प्याचे हो गया, ये प्याचे हो गया, ये आपका डीप वाटर का अंतिम प्रश्न था। अब हम लोग बढ़ जाएंगे दी रैट ट्रैप की तरफ बढ़ते हैं प्याचे। दी रैट ट्रैप का पहला क्वेश्चन, दी रैट ट्रैप आपका चौथा चैप्टर, प्रोज के चौथे चैप्टर में प्याचे पहुंच चुके हुए। तीस क्वेश्चन आपके जो है एग्जाम को फोड़ करके एग्जाम, एग्जाम की आंख में आप आंख मिला करके बात करके आओगे, पेपर के आंख में आंख, तो इसलिए आपको दिक्कत नहीं है प्याचे। बस जो करा रहे हुए हैं उसे आप एक भी क्वेश्चन छोड़ोगे नहीं, एक भी जो है सीरीज, ये फटाफट रिवीजन सीरीज की कोई भी सीरीज नहीं छोड़ोगे। आप देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, उन, अ, उन्नीस है प्याचे, नाइनटीन क्या है, who was the rat trap seller, rat trap seller कौन था, how did he make them, और रैट ट्रैप को बनाता कैसा था। तो प्याचे रैट ट्रैप सेलर कौन था, वेगाबॉन्ड था ना, जो जाकर के चारों तरफ जो है रैट ट्रैप्स बेचता था, वही वेगाबॉन्ड रैट ट्रैप सेलर था ना, ये हो गया। आगे क्वेश्चन क्या है, how did he make them, अरे जो समनवा मांग वांग के दुकनिया पर जो समनवा मांग करके लाता था उसी से बनाता था ना रैट ट्रैप हुआ, तो वही हो जाएगा प्याचे। सिंपल सा उत्तर क्या लिखोगे इसका, the rat trap seller was a vagabond who went around selling small rat traps of wire. He made them from the material he got by begging in the stores or at the big farms. ये प्यारे आपके क्वेश्चन नंबर जो है क्वेश्चन नंबर 19 का उत्तर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 20 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 20 आपके सामने है, why did the rat trap seller return to crofter's cottage, वह रैट ट्रैप सेलर उस क्राफ्टर के कॉटेज में क्यों वापस आया था? अरे वो किसनवा के कुटिया में काहे को आया था, किसनवा के घरवा में क्या हुआ था, काहे को आया था? अरे थर्टी क्रोनोर चुराने के लिए आया हुआ था ना, वही थर्टी क्रोनोर चुराने के लिए आया हुआ था ना, तभी तो वापस आया था, नहीं तो काहे को वापस आता। प्यारे क्या हो जाएगा, सिंपल सा क्वेश्चन नंबर इक्कीस बीस का उत्तर क्या हो जाएगा, the rat trap seller return to crofter's cottage because he had planned to steal thirty kroners which the crofter showed him last night. आगे लिखना चाहो, and he stole that money successfully, और जो सफलतापूर्वक उसने पैसे को क्या कर लिया हुआ था, चुरा भी लिया हुआ था। ए पैचे क्वेश्चन नंबर बीस का उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर इक्कीस की तरफ बढ़ते हैं, कोई समय नहीं लगाएंगे पैचे, ये फटाफट रिवीजन सीरीज है तो इसलिए कोई समय नहीं लगाएंगे। आपका रिवीजन सीरीज की सारी क्लास अटेंड कर लीजिएगा, आप रिवीजन सीरीज की जो भी क्लासेस दी हुई है सारी क्लास अटेंड कर लीजिएगा। और आपका रीडिंग राइटिंग सेक्शन पे हमने कराए हुए हैं, रीडिंग राइटिंग सेक्शन भी आप कवर कर लेना, नहीं तो बहुत सारे बच्चे कहते हैं सर रीडिंग राइटिंग सेक्शन करा दीजिए प्यारे, हमने एकदम बेहतरीन ढंग से इसे कराए हुए हैं। आगे चलते हैं प्यारे, आपके सामने क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, इक्कीस नंबर है। व्हाट आइडिया मीन्स कौन सा विचार, about the whole world means पूरे संसार के बारे में, did strike in his mind once, एक बार उसके दिमाग में आया हुआ था। तो उसके दिमाग में, उस रैट ट्रैप सेलर के दिमाग में पूरे संसार के बारे में कौन सा विचार आया हुआ था प्यारे? अरे यही विचारवा था ना कि पूरा संसारवा क्या है, एक चूहेदानी है, इसमें जो है पैसा वैसा ये सारी जो चीज़ होती है, ये जो है ए, ए, क्या करते हैं, जैसे चू-, चूहेदारी में पोर्क और चीज़ होता है, उसके लालच में हम आ जाते हैं। ये जो है पैसा वैसा जो, अ, सारी सुख सुविधाएं हैं, ये जो है पोर्क और जो चीज़ के समान होती है, हम इन्हें पकड़ने की कोशिश करते हैं और हम इस संसार के जाल में फंस जाते हैं। यही उसका विचार, विचार था ना संसार के बारे में। तो प्यारे यही क्वेश्चन नंबर इक्कीस का उत्तर हो जाएगा सीधे सटीक ढंग से इसका उत्तर अंग्रेजी में। अब देखो, he was struck by the idea that the whole world about him was nothing but a big rat trap. It offered riches and joys, shelter and food, heat and clothing, exactly as the rat trap offered cheese and pork. And as soon as anyone let himself be tempted, uh, tempted to touch the bait, it closed in on him and then everything came to an end. फिर उसके बाद सब कुछ क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। ये प्यारे क्वेश्चन नंबर इक्कीस का उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ बढ़ते हैं प्यारे। क्वेश्चन नंबर बाईस आपके सामने है। Why was the vagabond not ready to go with the iron master to his house? Iron master का जो है सतवा, ये प्यारे अगला चैप्टर नहीं, यही चैप्टर है, अभी यही चैप्टर है, ठीक है। वाई वाज द वेगाबॉन्ड, जो वह, अ, vagabond means rat trap seller, वह जो है चूहेदानी बेचने वाला व्यक्ति, नॉट रेडी क्यों नहीं तैयार था to go with the iron master, उस लौह व्यापारी के घर जाने के लिए, उस लौह व्यापारी के घर जाने के लिए क्यों नहीं तैयार था रैट ट्रैप सेलर? अरे भैया क्योंकि वह चोर था, उसे डर था कि थर्टी क्रोनर जो चुरा करके आया है वही कभी पकड़ा ना जाए, इसलिए नहीं जाने के लिए तैयार था। तो सीधे उत्तर क्या लिखोगे? The vagabond was not ready to go with the iron master to his house because he was a thief, वह एक चोर था, and he had fear to caught, और उसे पकड़े जाने का क्या था, भय था। He had, he had fear to caught, उसे पकड़े जाना का क्या था, भय था। प्यारे ये आपका क्वेश्चन नंबर, ये आपका क्वेश्चन नंबर कौन सा हो गया, बाईस का उत्तर सीधे सटीक हो गया। क्वेश्चन नंबर तेईस की तरफ बढ़ते हैं। What, what did the iron master do to bring vagabond to his house? Vagabond को अपने घर पर लाने के लिए आयरन मास्टर ने क्या किया? अरे भैया आयरन मास्टर वाला लहू बेपरिया ने क्या किया हुआ था? अरे लहू बेपरिया ने अपनी बिटिया को भेज दिया हुआ था ना, बोलो भेजा था कि नहीं भेजा था अपनी बिटिया को? तो वही लहू व्यापारी ने किया हुआ था। तो भैया बिटिया को काहे को भेजा हुआ था? काहे को मान रहा था कि हमारी बिटिया बहुत ही तेज है, और बिटिया लोग जो ऐसा होती हैं किसी को अपने बात में बहुत जल्दी ले लेती है। अरे इनमें सम्मोहन हो, सम्मो-, सम्मोहन होता है कि नहीं होता है? आप अट्रैक्ट हो जाते हो कि नहीं हो जाते हो? लड़का लोग बताएं, अट्रैक्ट लड़की लोग से हो जाती है ना, तानिका सुंदर लड़की है तुरंत ही अट्रैक्ट होते हैं, दो ही मिनट में फ्लाइट हो जाते हैं, ठीक है, अपना जान प्राण को नहीं निकाल के दे देते हैं। तो भैया वही जो है वो जान रहा था, वो जो है आयरन मास्टर वह जान रहा था हम बिटिया को भेजेंगे, इस ससुरा जो अभी आने के लिए नहीं तैयार है बाद में तैयार हो जाएगा, इसलिए भैया अपनी बिटिया को भेजे हुए थे। तो क्या इसका उत्तर हो जाएगा अंग्रेजी में? अब उत्तर देखो, the iron master sent his daughter Apparently hoping that she would have better powers of persuasion, persuasion than he himself to bring vagabond to his house हो जाएगा। ये प्यारे आपका क्वेश्चन नंबर 23 का उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 24 प्यारे आपके सामने है, व्हाट इंफॉर्मेशन मीन्स कौन सी सूचना did the iron master means iron master and his daughter और उसकी पुत्री receive at the church means church पर प्राप्त किए। तो कौन सी सूचना चर्च पर प्राप्त किए हुए थे प्यारे? अरे जो है उनके जो है कंपनियां में जो उनके आर्यन, आर्यन, हाँ, आर्यन जो है आर्यन मास्टर के जो कंपनी में मीन्स आयरन वर्क्स जो लव, लौह उद्योग वहां पर था, उनके कंपनियां में उनके लौह उद्योगों में एक पुराना कृषक काम करता था ना, उस कृषक को किसी ने रेड ट्रैप सेलर ने क्या कर लिया हुआ था, लूट लिया हुआ था ना, यही इंफॉर्मेशन प्राप्त किए हुए थे ना। यही सीधे आप सटीक ढंग से लिखो, क्या लिखोगे? The iron master and his daughter received the information at the church that one of old crafters of the iron works had been robbed, लूटा गया है by a man who went around, around selling rat traps, जो चारों तरफ जो है क्या करता है, रेड ट्रैप्स जो है बेचता है, मीन्स चूहेदानियां चारों तरफ टहल टहल कर बेचता है। उसके द्वारा, उसके द्वारा एक जो है क्राफ्टर, एक किसान आयरन वर्क्स में काम करने वाले, पुरानी आयरन वर्क्स में काम करने वाले एक किसान का क्या हो गया था, उसे लूट लिया गया है। ये प्यार जो हो गया, ये आपका क्वेश्चन नंबर 24 हो गया, 24 नंबर हो गया। आप आपसे अगले चैप्टर की तरफ बढ़ जाते हैं। पांचवां चैप्टर आपके सामने आ गया है, इंडिगो आ गया है। ये लास्ट चैप्टर है प्यारे, लास्ट चैप्टर इंडिगो का जल्दी से हम लोग देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने है इंडिगो का, हु वाज राजकुमार शुक्ला, राजकुमार शुक्ला कौन था, व्हाट वाज हिज स्पेशलिटी, उसकी विशेषता क्या, क्या थी? तो प्यारे राजकुमार शुक्ला क्या था, शेयर क्रॉपर था चंपारण का ना, चंपारण मीन्स बिहार, बिहार के चंपारण का वह क्या था, शेयर क्रॉपर था। ये हो गया। व्हाट वाज हिज स्पेशलिटी, उसकी विशेषता क्या थी? अरे वो भले अनपढ़ था लेकिन एकदम दृढ़ निश्चयी था ना, ये उसकी विशेषता थी ना भैया। यही लिख दोगे, क्या लिखोगे, उत्तर लिखोगे, Rajkumar Shukla was a share cropper of Champaran in Bihar, his speciality was that he was illiterate but resolute for his decision, अपने दृढ़ निश्चय के लिए दृढ़ निश्चयी रहता था। ये पैच हो गया। एक क्वेश्चन नंबर जो है क्वेश्चन नंबर 25 का उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 है प्यारे, why did Rajkumar Shukla want to meet Gandhi ji, Gandhi ji से राजकुमार शुक्ला क्यों मिलना चाहता था? अरे जो उसका जो है बटाईदारी की जो समस्या थी उसी समस्या को कंप्लेन गांधी जी से करना चाहता था ना, इसीलिए मिलना चाहता था ना। और भी उसकी अन्य समस्या, समस्याएं भी थी, इसलिए वह गांधी जी से मिलना चाहता था। तो क्या हो जाएगा प्यारे, Rajkumar Shukla wanted to Gandhi ji to complain about the injustice of the landlord system in Bihar. Bihar में जो जमींदारी की व्यवस्था थी उसकी शिकायत करने के लिए मिलना चाहता था। In Champaran most of arable land was owned by English landlords.
आगे है they force the Indian share croppers to grow indigo on the land and Shukla had also a lot of problem related to indigo. Indigo से संबंधित उसकी और सारी समस्याएं थी, इसलिए वह गांधी जी से क्या करना चाहता था, मिलना चाहता था। ये प्यारे हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 26 का उत्तर। 27, 27, 29, 3, 4 क्वेश्चन और बचे हुए हैं, जल्दी से कंप्लीट करते हैं प्यारे। जो है 27 नंबर पर चलते हैं। 27 नंबर आपके सामने है। What had happened, क्या घटित हुआ with Rajkumar Shukla, Shukla at Gandhi ji, uh, Rajkumar Shukla and Gandhi ji at Rajendra Prasad house. Rajendra Prasad के घर पर गांधी जी और राजकुमार शुक्ला के साथ क्या घटित हुआ था? तो प्यारे क्या घटित हुआ था, इन्हें कुएं से पानी नहीं नि-, निकालने दिया गया था ना, और वहां का जो नौकर था इन्हें जमीन पे बैठाया हुआ था ना, यही घटित हुआ था ना। यही प्यारे आप सीधे सटीक ढंग से लिखोगे। कैसे लिखोगे? When Rajkumar Shukla and Gandhi ji reached at the house of Rajendra Prasad, then he was out of town, वे शहर में नहीं थे। The servant allowed both to stay on the ground. He even forbade Gandhi to draw water from the well lest some drops from his bucket should pollute the entire source. कहीं ऐसा न हो कि जो है कि उसके बाल्टी से एक बूंद पानी गिर जाए और पूरे इंटायर सोर्स अर्थात पूरे कुएं को क्या कर दे, पल्यूट कर दे, मीन्स प्रदूषित कर दे। ये प्याचे हो गया, एक क्वेश्चन नंबर आपका हो गया, क्वेश्चन नंबर 27 का उत्तर हो गया। क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ बढ़ते हैं। 28 आपके सामने है, why did Gandhi ji chide the lawyers, वकीलों को क्यों डांटा फटकारा था? तो प्याचे वकीलों को क्यों डांटा फटकारा? क्योंकि वकील जो है अच्छी खासी फीस वसूलते थे, इसलिए उन्हें डांटा फटकारा था। तो क्या हो जाएगा, गांधी जी ने क्या हो जाएगा, Gandhi ji chided the lawyers for collecting big fee from the poor share croppers, means इन गरीब बटाईदारों से बड़ी बड़ी फीस वसूलने की वजह से, वजह के कारण जो है गांधी जी ने वकीलों को क्या किया था, फटकारा था। सीधे उत्तर हो गया पीछे, Gandhi ji chided the lawyers for collecting big fee from the poor share croppers. अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन 23 है, what was the chief commercial crop in Champaran. Champaran में मुख्य फसल कौन सी थी? तो आपका इंडिगो हो जाएगा, इंडिगो मुख्य फसल थी। What was the long term contract, uh, contract between the landlords and the tenants. Tenants में होता है किसान, किसान और जमींदारों के बीच में लंबा जो है टर्म्स क्या साइन हुए थे, लंबा कंट्रैक्ट क्या साइन हुआ था, यही साइन हुआ था ना। जमींदारों का यही कहना था कि 15% अपने एरेबल लैंड पे 15% आपको इंडिगो उगाना है और पूरा जो है इंडिगो आपको क्या कर देना है, टैक्स के रूप में दे देना है। यही टर्म था ना, यही कॉन्ट्रैक्ट था जो है किसान और लीनेंट्स के, टीनेंट्स के और लैंडलॉर्ड के बीच ना। तो यही प्यार से सीधे लिखेंगे। पहले लिखेंगे कौन सी जो है मुख्य चीफ कॉमर्शियल व्यवसायिक फसल थी, तो क्या हो जाएगा, indigo was the chief commercial crop in Champaran. Champaran में इंडिगो मुख्य फसल हो गई। उसके बाद the contract was contract था, the Indian farmers were to grow indigo on 15% of their land. अपनी जमीन के 15% भाग पर उन्हें जो है इंडिगो मीन्स नील की खेती उगानी होती थी। एंड रिटर्न ऑल इंडिगो, और पूरे नील की खेती को वापस दे देना होता था आफ्टर the harvest means फसल के बाद एज अ टैक्स, टैक्स के रूप में, टैक्स के रूप में साला सभी नील की खेती को क्या कर देना होता था, वापस कर देना होता था। ये प्यार हो जाएगा। अंतिम क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अंतिम क्वेश्चन आपके सामने है प्यारे, अंतिम क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या है? What did Gandhi ji do for the overall development of Champaran? Champaran के पूर्ण विकास के लिए गांधी जी ने क्या किया? तो प्यारे गांधी जी ने क्या किया हुआ था, वहां पर स्कूल की व्यवस्था किए, डॉक्टर की व्यवस्था किए, टीचर की व्यवस्था किए, यहां तक अपनी वाइफ कस्तूरबा को बुला लिए। ये कुल किए हुए थे गांधी जी ने, यही सब कुछ वहां पर किए हुए थे ना, वही आप सीधे लिख दो। क्या लिखोगे? For the overall development of Champaran Gandhi did a lot, बहुत कुछ किए। He arranged volunteers, doctors, teachers for his services. Schools, hospitals were opened, medicines were arranged and many day to day problems were solved. ये सारी व्यवस्थाएं वहां पर प्यार से की गई थी। मीन्स चंपारण में केवल जो है वो जो है इंडिगो की समस्या सॉल्व नहीं किए हुए थे, इसके अलावा भी ये सारी समस्याओं का वे निदान करके वापस आए हुए थे। ये प्यारे बच्चे हो गया। ये प्यारे बच्चे आज की क्लास हो गई। आज की क्लास तीस मिनट में सब कुछ कंप्लीट कर दिए, भले पैंतीस छत्तीस मिनट दिख रहा है लेकिन आपको जो मेन क्लास हुई है तीस मिनट में हुई है। तो उम्मीद करते हैं सारी चीजें बेहतरीन ढंग से सम, अ, समझ में आई होगी। ये आपकी फटाफट रिवीजन सीरीज इसी ढंग से चलती रहेगी और इसी ढंग से आपका एक आज और कल में पूरे फर्स्ट पेपर का रिवीजन कर देंगे, पूरे फर्स्ट पेपर का प्यारे Revision आज और कल में कर देंगे। और Revision Batch की जो आपकी आठ नौ क्लास चली हुई है उस क्लास को चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर के प्यारे पूरा कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण क्लासेस, वो सारी क्लासेस बहुत महत्वपूर्ण है। इस बात को आप समझने की कोशिश करिएगा प्यारे। आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं। और marathon classes DiamondAcademicClasses 2.0 पर सारी मैराथन क्लासेस पड़ी हुई हैं, उसमें से अगर आपको कहीं कोई भी क्लासेस की जरूरत हो आप वहां से जाकर के देख लीजिएगा, आपका वहां से तैयार हो जाएगा। आज की क्लास यहीं समाप्त करते हैं। आज की क्लास कुछ बेहतरीन लाइनों के साथ समाप्त करते हैं। आज मुश्किल है, कल थोड़ा बेहतर होगा, बस उम्मीद मत छोड़ना, भविष्य जरूर बेहतरीन होगा। बस बेहतरीन भविष्य बनाने के लिए आपको दिन ब दिन प्रत्येक दिन आपको अच्छी खासी मेहनत की जरूरत है, ऐसा सभी बच्चों से उम्मीद करते हैं और तभी आपका भविष्य क्या बन पाएगा, बेहतरीन बन पाएगा। इन्हीं उम्मीदों के साथ आज की सेशन की समाप्ति करते हैं। इसकी इस फटाफट Revision सीरीज की अगली क्लास, अगली क्लास आपको जो है आज ही, आज ही मिल जाएगी। मीन्स इसका प्रोज का लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आज ही रात तक आपको मिल जाएगा। और मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक आप लोग अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। लव you all प्यारे बच्चों।